मंडी जिला के सराज विधानसबा क्षेत्र के दुर्गम स्थानों की रोड कनेक्टिविटी कट जाने के बाद केंदर सरकार द्वारा यहां रेस्क्य ओप्रेशन और रहत समगरी के लिए भेजे गए भारतिय वायुसेना के मी-71 हेलिकॉप्टर का ओप्रेशन पांच दिनों तक चलने के बाद आज संपन हो गया आज भारतिय वायुसेना के इस हेलिकॉप्टर ने अंतिम दो उडाने भरी और उसके बाद वापिस जम्मू लोट गया प्रशासन की तरफ से इस ओप्रेशन को संभाल रहे SDM सदर ओम कांथ ठाकूर ने प्रशासन की तरफ से भारतिय वायुसेना का आभार जताया उन्होंने कहा कि पांच दिनों में हेलिकॉप्टर ने 23 बार उडानी भरी 34 तन राशन, दवाईयां और हाईजीन किट दुर्गम स्थानों तक पहुँचाई इसमें प्रमुक रूप से कर्थाच, कशीमली धार, ओडी धार, कडॉन, भाटकी धार, छतरी और अन्य दुर्गम क्षेत्र शामिल रहे पूरे ओप्रेशन के दौरान, चार मरिजों को भी एरलिफ्ट किया गया हेलिकॉप्टर पर राशन लोड करने और हेलिपेड पर सारी विवस्ताएं देखने में रेड क्रोस और एंचिसी सहीत सौ से ज्यादा लोगों की टीम मौजूद रही इसके साथ ही विंग कमांडर इर्फान जर्याल, विंग कमांडर अंकित सूद, फ्लाइट, इंजिनियर मनोश और अंकित सहीत अन्यलोग शामिल रहे यह मंडी जिला परसासन की तरफ से और एड कोर्स की मदद से और भारतिय वायुषिना के हेलिकॉप्टर के थुरू जो है हमने बाली चोकी गोहर तुनाग वाले एरिया में जो कम्प्लीटली कट ओफ हो चुके थे वहां पर हमने राशन गिरवाया लगभग जो है टोटल 36 टन राशन जो है अभी तक गिराया गया है और आज यह एकॉर्डिंग टू डिडिये में ऑथिरिटी यह जो है मिशन अभी बाई एयर जो है उसको कम्प्लीट कर दिया गया है हमने उन्हें दिर इकोईजीशन लेटर भि दे दिया है और हम धन्यवाद करते हैं जिलापरशासन की तरफ से सरकार की तरफ से भारतिय वायूशेना का कि जिन्हों ने हमें इस बहुत बढ़ी आपदा में हमारा मदद किया हमारे जिलापरशासन का सभीयोग किया बहुत इवन हमने NCC कैड़ेट्स का भी सारा लिया तो ये सारी चीज़े हैं